क्या हीरोइन ओरिएंटेड फिल्म Crew जो आज से सिनेमाघरों में रिलीज हुई है लोगों का मन जीतेगी? हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार and welcome to Komal Nahta official. इस वीडियो में हम रिव्यू करने जा रहे हैं फिल्म Crew को, लेकिन उससे पहले आपको याद दिला दूं कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो इस वीडियो को देखने के बाद तुरंत बाद जरूर कीजिएगा। Crew कहानी है तीन दोस्तों की, Geeta Sethi played by Tabu, Jasmine played by Kareena Kapoor Khan और दिव्या राणा यानी कृति सैनन। ये तीनों बतौर एयर होस्टेसेस कोहिनूर एयरलाइंस में काम करती है। तीनों की गहरी दोस्ती है और कोहिनूर के बॉस जो है Vijay Walia, that is Shashwat Chatterjee, वो काफी महीनों से अपने स्टाफ मेंबर्स को सैलरी नहीं दे रहे हैं, ये कह के कि नुकसान हो रहा है। खैर जैसे तैसे ये सारे employees, air hostesses, ground staff वगैरह वगैरह सारे लोग काम कर रहे हैं, यही सोच कर के आगे जाके हमारे ड्यूज सेटल होंगे। लेकिन विजय वालिया ऐसा कुछ नहीं करते हैं और जब ऐसा एहसास होता है इन तीन दोस्तों को, यानी गीता सेठी, जैस्मिन और दिव्या राणा को एहसास होता है कि अब कुछ नहीं होने वाला है, उनको एक तरकीब सूझती है। एक्चुअली किसी स्टाफ मेंबर की डेथ हो जाती है और उस स्टाफ मेंबर के बॉडी पर ये तीन एयर होस्टेसेस ऐसा कुछ पाते हैं कि उन्हें लगता है क्यों ना हम भी ऐसा काम करें, यानी गलत दिशा में वो सोचने को शुरू कर देते हैं और वो कांटेक्ट करते हैं मित्तल, जो कि उस कंपनी के ओनर के खास राइट हैंड मैन है, मित्तल प्लेड बाय राजेश शर्मा। और मित्तल साहब को कहते हैं कि अब ये आदमी तो मर गया, हम ये गलत काम करने को तैयार हैं, आप वो पैसा जो ये कमा रहा था हमें कमाने दीजिए। और वो गलत काम पे लग जाते हैं और गलत काम करते करते एक दिन छापा पड़ता है पुलिस का और वो तीनों पकड़े जाते हैं। पकड़े जाते हैं यानी इंटरोगेशन के लिए लिए जाते हैं। उसके बाद क्या होता है वो तो आप फिल्म देखेंगे तब पता चलेगा। यानी it's a story, basically it's a story of three air hostesses जो गलत राह पर चलती है और उसके बाद जब कानून की चपेट में आ जाती है उसके बाद क्या होता है वो इस फिल्म में दिखाया गया है। The film is designed as a comedy. और सबसे पहले आइए डिस्कस करते हैं, एनालाइज करते हैं इस फिल्म की स्क्रिप्ट को, यानी कथा, पटकथा और संवादों को। इस फिल्म की कहानी, पटकथा और संवाद तीनों लिखे हैं निधि मेहरा और मेहुल सूरी ने। सबसे पहली बात तो ये कि it is designed as a comedy, लेकिन बहुत कम सीन्स हैं जिसमें आपको खुलकर हंसी आती है, आती है लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं आती है। और सबसे बड़ी बात यह है कि the effort to make the audience laugh shows. तो क्या होता है जब एफर्ट नज़र आती है कि जबरदस्ती ऑडियंस को हंसाने की कोशिश की जा रही है और वो हंसी नहीं आती है तो that's like a red mark in the report card of the film. इस फिल्म में ऐसे कई सीन्स हैं जहां पर हंसाने की बहुत ज्यादा कोशिश की गई है लेकिन हंसी कम जगह पर आती है। सेकेंडली, कंट्राइव्ड सा ड्रामा है। सबसे पहले तो आपको ये लगता है कि एयर होस्टेस की नौकरी में इन तीनों लड़कियों को कोई कम सैलरी नहीं मिलती होगी। ये बात अलग है कि कुछ महीनों से सैलरी नहीं मिली है, तो जब वो मित्तल से मिलती है ये क्यों नहीं कहते हैं कि आपके पास तो इतना सारा धन है जो आप डाइवर्ट कर रहे हैं, उसमें से हमारे ड्यूज क्लियर कर दीजिए, बाकी स्टाफ मेंबर्स के भी क्लियर कर दीजिए, बाकी फिर हम नई नौकरी ढूंढ लेंगे। वो गलत राह पर चलने के लिए क्यों तैयार हो जाती है और इनफैक्ट गलत राह पर गलत दिशा में क्यों जाती है, ये क्लियर नहीं किया गया है। बिकॉज जैसा मैंने कहा, एयर होस्टेस की नौकरी में कुछ महीनों से सैलरी नहीं मिली है लेकिन बाकी तो अच्छी कमाई हुई होगी, तो where is the need to adopt the wrong path, where is the need to make quick money by unfair means. और इस सवाल का जवाब आपको अंत तक नहीं मिलता है, ये बात आपको खटकते रहती है। वैसे भी जैसा मैंने कहा, ड्रामा कंट्राइव्ड है और सेकेंडली सेकेंड हाफ में ऐसे लगता है कि ये तीन लड़कियां कुछ भी कर सकती है, anything under the sun is possible for them, क्योंकि ड्रामा उतना फास्ट स्पीड में, फास्ट पेस में नहीं मूव करता है, इसलिए आपको ऐसी बातें सोचने का मौका मिलता है। क्या होता है कभी-कभी the characters in the film can do anything, just about anything, लेकिन वो इतनी फास्ट पेस्ड फिल्म होती है कि आप सोच नहीं सकते। बाहर निकलकर आप कुछ भी सोचो, लेकिन फिल्म देखते वक्त आपको अगर ऐसे ख्याल आते हैं, ऐसे सवाल उठते हैं कि ये कैसे पॉसिबल है, ये कैसे पॉसिबल है, और उनके जवाब आपको बतौर ऑडियंस आपको नहीं मिलते हैं, फिर आप इरिटेट हो जाते हैं। इस फिल्म में भी ऐसा ही कुछ है। ऑफ कोर्स कुछ चीज़ें मज़ेदार हैं, एंटरटेनिंग भी है, लेकिन कई चीज़ें मज़ेदार नहीं हैं, एंटरटेनिंग नहीं है। कॉमेडी की कोशिश की गई है लेकिन वो कॉमेडी क्रिएट नहीं होती है, जनरेट नहीं होती है। So the screenplay is quite weak. Dialogues बहुत ही ऑर्डिनरी है, average dialogues, nothing to shout about but nothing to complain either. ये तो हुई बात स्क्रिप्ट की। अब एक नजर डालेंगे एक्टर्स के परफॉर्मेंसेस पर। इंडिविजुअल एक्टर्स की बात करें उससे पहले ये बता दें कि तीनों जो लीड कैरेक्टर्स हैं, तबू, करीना कपूर खान और कृति सैनन, तीनों में एक एफर्ट नजर आती है to impress, to impress the audience. और ये एफर्ट जब नजर आती है, you don't like it as an audience, you want to see seamless performances, seamless acting. अब आते हैं इंडिविजुअल परफॉर्मेंसेस पर। तबू ने काम अच्छा किया है लेकिन नथिंग आउटस्टैंडिंग। करीना कपूर खान ने भी काम बढ़िया किया है, अगेन नथिंग आउटस्टैंडिंग। आखिर ये तीनों हीरोज है फिल्म की, तबू, करीना कपूर खान और कृति सैनन, और तीनों की एक्टिंग, क्योंकि इन तीनों के कंधों पर फिल्म टिकी हुई है, तीनों की एक्टिंग एक्स्ट्राऑर्डिनरी होती तो बात ही कुछ और बनती। Kriti Sanon, again she is done a fine job but nothing that is sensational, nothing that is wow.
दिलजीत दोसांझ स्पेशल अपीयरेंस में है, the most sincere actor in the film. Her scene में जब जब वो आते हैं, बहुत ही छोटा रोल है, लेकिन जब जब वो आते हैं आपको लगता है क्यों ना इन्हें लंबा रोल दिया गया, because he is a delight to watch on screen. उनके छोटे न्यूएंसेस, उनके छोटे इशारे, उनकी बॉडी लैंग्वेज, उनके डायलॉग बोलने का अंदाज, everything is super. Kapil Sharma again in a special appearance as Arun Sethi, he has been wasted. ऐसा रोल उन्होंने क्यों एक्सेप्ट किया, and there is nothing worthwhile for him to do. Shashwat Chatterjee in the role of Vijay Walia is effective. Rajesh Sharma जो मित्तल की भूमिका निभा रहे हैं, उन्होंने भी काम ठीक ठाक किया है। चारू शंकर उनकी बीवी सुधा मित्तल के रोल में, she is all right, lends decent support. Police officer Mala की भूमिका में तृप्ति खामकर का परफॉर्मेंस नेचुरल है, लेकिन एक सीन है जहां पर वो टेबल पर हथौड़ा मार रही है, आपको लगता है इस प्रकार का बिहेवियर किसको शोभा देता है? So you know it doesn't really go well with her character. Kulbhushan Kharbanda जो कि जैस्मिन के नानू का रोल प्ले कर रहे हैं, नाना जी का रोल प्ले कर रहे हैं, he is quite all right. Pooja Bhamra in the role of Komal, air hostess Komal, definitely has her moments, बेहतरीन performer. Maya Sharma as air hostess Sheetal and Shivam Khanna as cabin crew member Ankit, दोनों का सपोर्ट बढ़िया है। Rahul Gilani as Punnu and Juhi Arora as Sapna are adequate. Cabin crew member Rajvanshi की भूमिका में Ramakant Daima makes his presence amply felt. Myra Singh as young Jasmine and Naisha Khanna in the role of young Divya Rana, both of them are endearing. Suparna Marwa as Divya Rana's mother and Ivan Rodrigues as Divya Rana's father are quite all right. Of course, इनके अलावा और भी बहुत सारे एक्टर्स हैं जिन्होंने अपना अपना काम सही अंदाज में किया है। ये तो हुई बात एक्टर्स के परफॉर्मेंसेस की। अब एक नजर डालते हैं डायरेक्शन और अन्य टेक्निकल एस्पेक्ट्स पर। राजेश ए कृष्णन के निर्देशन में यह फिल्म बनी है और डायरेक्शन को हम ऑर्डिनरी कह सकते हैं क्योंकि director has not been able to make a drama that would arrest the audience's attention. Audience को शुरू से अंत तक बांध के रखे एंड कॉमेडी में, कॉमिक सीन्स में बहुत हंसाए लोगों को, ऐसी बात नहीं होती है। फिल्म में संगीत अलग-अलग म्यूजिक डायरेक्टर्स का है। Vishal Mishra, Raj Ranjodh, Akshay and IP, Bharg and Roh and दो तीन गाने रीमिक्स्ड है, पुराने गानों का रीमिक्स्ड वर्जन है जैसे चोली के पीछे एटसेट्रा एटसेट्रा। लेकिन Naina song is very nice, बहुत ही मज़ेदार गाना है। गानों के बोल भी अलग-अलग लिरिसिस्ट ने लिखे हैं and they go well with the mood of the film. गानों की कोरियोग्राफी भी अलग-अलग डांस डायरेक्टर्स की है। Actually Farah Khan is the Song director तो चोली के पीछे एंड नैना उन्होंने पिक्चराइज किया है। दोनों के पिक्चराइजेशंस मजेदार हैं। चोली के पीछे का picturisation is also by Feroz Khan, again nice. Then there is Piyush Bhagat and Shazia Samji जिन्होंने घाघरा वाला गाना पिक्चराइज किया है। All the songs have been well picturised. Background music by John Stewart Eduri is quite good. Cinematography Anuj Rakesh Dhawan की है जो कि बढ़िया है। ऑफ कोर्स नैना वाला गाना उसकी सिनेमेटोग्राफी रवि वर्मन ने की है, it deserves special mention. Action choreography Amar Shetty की है which is all right. Production designing by Disha Dey and Shashank Tere and art direction by Inam Khan are of a good standard. और मनन सागर का संकलन यानी उनकी एडिटिंग शार्प है, लेकिन इससे ज्यादा शार्प होना चाहिए थी। तो ओवरऑल Crew ठीक ठाक फिल्म है। ऑफ कोर्स इस फिल्म को आज की छुट्टी, गुड फ्राइडे की छुट्टी का बेनिफिट मिलेगा। So it's a weekend of three days, वो डेफिनेटली बहुत बड़ा बेनिफिट है। Otherwise it's a very ordinary film. यहां पर मैं आपको बता दूं आज इस फिल्म को ओपनिंग अच्छी मिली है। और गुड स्टार्ट का रीजन क्या है? दो, एक तो आज गुड फ्राइडे की छुट्टी है एंड सेकेंडली इस फिल्म का ट्रेलर मजेदार था, एक उत्सुकता पैदा हो गई थी ऑडियंस के माइंड्स में कि ये फिल्म देखनी है। तो दोस्तों कैसा लगा हमारा review of crew? Comment section में जाइए और अपने कमेंट जरूर पोस्ट कीजिएगा। और अगर आपने भी ये फिल्म देख डाली है तो हमें ये भी बताइएगा कि आपको फिल्म कैसी लगी। Thank you, शुक्रिया, take very good care of yourselves, see you soon.